यह तो मानना बड़ेगा कि Tata Motors EV segment में पैर जमा चुकी है, E-car, E-cap, यहां पे तो अच्छा खासा hold बना ही चुकी है, लेकिन अब एक step आप और ले लिया है Tata ने market में double power के साथ रूल करने का. EV में लगने वाली battery sale के लिए Tata ने एक ऐसा step के लिया है, जिससे विकल की cost भी कमोगी और production speed भी बढ़ जाएगी, तो डीटेल में बात करेंगे, लेकिन उसे पहले bell icon दबाकर power talks को subscribe जरूर कर लीजे, ताकि आप रही power updated. Tata Motors market leader है, passenger EV space में 85% से जादा market share है, electric commercial vehicle category में भी लीज करती है, जिसमें buses भी है, trucks भी included है, तो Tata Group ने एक step आगे बढ़ के बैटरी और sell के लिए एक new company बना दी है, जो सिर्फ sell और battery बनाएंगे electric vehicles के लिए, सोर्सेस के अकॉर्डिंग न्यू कंपनी एक अगितास energy solutions को डिरेक जो कि न्यू कंपनी थर्ड पाटी supplier जो कि चाइना और कोरिया में है, इन पर से भी dependency को कम करेगा, और कहीं न कहीं, competitor को भी बड़ी टकर यहां पे मिलने वाली है, आपको बता दे कि other competitor Suzuki Motors तक बैटरी सेल मैनुफेक्टरिंग प्लान को कम्प्रीट कर लेगी, और दूसरी तर ये खबरे भी आई थी कि Tata Group EV बैटरी प्लान को UK और स्पेइन में सेटप करने की प्लानिंग कर रहा है, इलेक्ट्रिक ज्वार और लांड रोवर के लिए, इसके लिए UK गवर्मेंट ने भी 500 मिलियन डॉलर सबसीडी ओफर की है, इस बैटरी प्लान को UK में बिल्ट करने क और शायद आप में से बहुत सारे लोग ये नहीं जानते होंगे कि साल 2021 में Tata Motors ने एक सेपरेट EV कंपनी Tata Passenger Electric Mobility स्टैबरिश की थी, तो अब ये देखना होगा कि EV की तरह बैटरी के लिए न्यू कंपनी को कितनी सकस्स मिलती है इंडिया के अंदर, आपकी इस पर क्या आया है, हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बता है, वीडियो को लाइक करें, शेर करें और ऐसे ही देखते ही पावर टॉक्स, थांक्यू पर वाचिंग